हाय गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ एक सोप। जी हाँ, ये है होम मेड सोप जो हंड्रेड परसेंट chemical फ्री है और ये बना है प्लांट वाले aloevera gel से। जी हाँ, मार्केट के aloevera gel का इस्तेमाल ना करके हमने प्लांट के aloevera gel का इस्तेमाल किया है और इसका जो soap base है वो भी केमिकल फ्री है, मतलब हंड्रेड परसेंट केमिकल फ्री है, इसमें एक भी chemical नहीं है। और जो इसका इफेक्ट है हमारे फेस पर बहुत ही अच्छा है। इसको यूज करने के बाद आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है एंड आपके फेस पे भी एक प्यारा सा ग्लो नज़र आता है। जी हाँ दोस्तों, और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो ये सोप आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी। बहुत ईजिली बनाना है और इजीली अपने फेस पे नॉर्मली जैसे हम सोप इस्तेमाल करते हैं बिल्कुल वैसा इस्तेमाल करना है। दिन में दो बार इस्तेमाल करना और फिर देखिएगा गजब का असर, आपके फेस पे एक बहुत ही प्यारा सा ग्लो आएगा। खासकर मानसून की जो चिपचिपाहट फेस से आ जाती है वो भी दूर हो जाएगी एंड फेस से रिलेटिव जो भी स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम है होती है वो सारी दूर हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो देखते हैं और सीखते हैं ये सोप बनाना। और सबसे पहली बात कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस सोप को ज़रूर ट्राई करना और ट्राई करने के बाद आपका जो भी अनुभव है मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करना। दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर करना। वीडियो पे कोई भी सवाल है आपके मन में बेधड़क कमेंट्स बॉक्स में पूछ लेना, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी। एंड वीडियो में कुछ भी प्रॉब्लम है या अच्छा नहीं लगा है या कोई कमी नज़र आई है तो वो भी तो भी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। एंड अनलाइक का बटन भी आप आपके लिए है, तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद ना आए तो अनलाइक का बटन भी क्लिक कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करिएगा, इसमें कंजूसी मत करिएगा। एंड पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बहुत सारी बातें कर ली है, चलो फटाफट अब ये सोप बनाते हैं और फिर मैं इसे अपने फेस पे यूज करके भी आपको दिखाऊंगी। तो चलें देखते हैं वीडियो। इस सोप को बनाने के लिए हमें तीन चीज़ों की आवश्यकता है। सबसे पहले मैं ले रही हूँ aloevera की लीफ, जो बिल्कुल नेचुरल है, वो बिल्कुल ताज़ी है, तो मैंने यहाँ पे दो लीफ ली है। सेकंड मैं ले रही हूँ वर्जिन coconut oil जो हंड्रेड परसेंट pure होता है क्योंकि इसमें कोई भी chemical नहीं होता है। तीसरी जो चीज़ मैं ले रही हूँ वो है soap base. दोस्तों आपको soap base कहाँ से लेना है और ये कितने में मिलता है और इसके क्या फ़ायदे हैं, ये आगे के वीडियो में मैं आपको बताऊँगी। तो चलो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं, यानी सोप को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले aloevera की जो लीफ है उससे हमें जेल निकालना है, तो मैंने बगल के कांटे निकाल दिए हैं। उसके बाद मैं इसको धुल लूँगी। धुलने के बाद जो ऊपर का ग्रीन पार्ट है उसे निकाल देंगे चाकू की मदद से एंड अंदर का जो जेल होगा वो एक चम्मच की मदद से मैं निकाल लेती हूँ। सारा जेल मैंने निकाल लिया है। इसके बाद क्या करना है, एक मिक्सी पार्ट में इसे ग्राइंड कर लेना है क्योंकि जेल है जो जो हम लोग ऐसे यूज करते हैं ना तो काफ़ी टुकड़े टुकड़े से मिलते हैं, तो इससे अच्छा आप मिक्सी में कर लो ना तो एकदम पेस्ट बन जाता है। तो मैंने इसे इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसे साइड में रख देना है। अब soap base की बारी है, तो soap base मैंने ले लिया है। मैं एक लगभग 100 ग्राम soap base लेने वाली हूँ। Soap base बहुत ही आसानी से कटता है और काटने में बड़ा मज़ा आता है। दोस्तों ये जो soap base है ये मैंने ऑनलाइन मंगाया था अमेज़ोन से।
यहाँ पे मुझे दो सौ रुपये का लगभग 900 ग्राम पड़ा था, तो काफ़ी सस्ता पड़ता है साबुन बनाने के लिए। तो आप भी एक बार मंगा लोगे ना तो कई बार आप सोप बना सकते हो। मैं अक्सर आप लोग के साथ सोप शेयर करती रहती हूँ और आप चाहो तो पियर साबुन से भी बना मंगा सकते हो, क्योंकि वो हंड्रेड परसेंट ग्लिसरीन का होता है। Hundred percent ninety nine percent glycerine होती है, पर ये जो soap base है वो हंड्रेड परसेंट ग्लिसरीन है, इसके अलावा कुछ भी नहीं होता है इसमें। तो आप चाहो तो पियर साबुन से ही बन, मंगा बना सकते हो, पर वो बहुत महंगा पड़ता है, पचास रुपये का एक साबुन पड़ता है, बट ये आपको पचास रुपये में आप चार साबुन बना लोगे। तो मैंने ये soap base है लगभग सौ ग्राम ले लिया है। अब इसे काट कर डबल बॉइलिंग सिस्टम से हम इसे बॉईल करेंगे, यानी पिघलाएंगे उसको, बॉईल नहीं करेंगे, पिघलाएंगे। दोस्तों अगर आप डायरेक्टली इसे आंच पे रखेंगे तो ये जल जाएगा, तो हमें पानी के ऊपर रखकर इसे डबल बॉइलिंग सिस्टम से इसे पिघलाना है। दो से तीन मिनट लगते हैं, बहुत जल्दी पिघल जाता है। इसके बाद जो aloevera का जो पेस्ट है हमारे पास, इसी साबुन soap base में हम लोग डाल देंगे, ठीक है। इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा, चला दीजिएगा, ठीक है। और इसमें हम एक ढक्कन वर्जिन coconut oil use कर रहे हैं। दोस्तों वर्जिन coconut oil में कोई chemical नहीं होता, इसलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ, बट हर किसी के पास ये नहीं होता है क्योंकि काफ़ी महंगा पड़ता है। तो आप मार्केट में मिलने वाला कोई भी coconut oil use कर सकते हो। आप चाहो तो इसके अलावा यहाँ पर बादाम का तेल या फिर ऑलिव ऑयल भी यूज कर सकते हो। दोस्तों आप चाहो तो विटामिन ई कैप्सूल भी यूज़ कर सकते हो, विटामिन ई स्किन के लिए अच्छा होता है। ऑलिव ऑयल में विटामिन ई होता है तो वो भी हमारे लिए अच्छा है। तो आपकी पसंद से आप कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पर फ्रेगरेंस के लिए भी कोई भी आ, कोई भी महक के लिए आप कुछ भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जैसे लेवेंडर का एसेंशियल ऑयल होता है, आप कोई भी ऐड कर सकते हो। बट मैंने कोई भी आ, कोई भी महक के लिए कुछ भी ऐड नहीं किया है, मैं बिल्कुल chemical फ्री बनाना चाहती थी, कुछ भी ऐसा नहीं ऐड करना चाहती थी। दोस्तों ये जो हमारा soap base है वो बनके तैयार हो गया है aloevera का। अब क्या करेंगे, इसको थोड़ा ठंडा हो जाएंगे। दोस्तों जब तक हमारा soap base ठंडा हो रहा है, हमें लेना है डिस्पोजल ग्लास। आप चाहो तो यहाँ पर soap base का कंटेनर आता है, साँचे आते हैं, तो आप उसको भी ले सकते हो। बट सिलिकॉन वाले भी आते हैं जिसमें हम लोग कप केक बनाते हैं, उनका भी इस्तेमाल कर सकते हो। बट मेरे पास थे नहीं तो मैं ये डिस्पोजल ग्लास का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें अच्छे से मैंने ऑयल लगा दिया है, ग्रीसिंग कर दीजिए कर दीजिए थोड़ी सी, ताकि जो सोप है वो बड़ी आसानी से निकल जाए। बट उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, सोप ऐसे ही निकल जाएगा। फिर भी लगा देती हूँ थोड़ा सा। अब हमारा soap base ठंडा हो गया है। अब इस डिस्पोजल ग्लास में मैं इसे डाल दूंगी। दोस्तों बहुत गर्म डालेंगे तो डिस्पोजल ग्लास ना थोड़ा सा गलने का डर रहता है। सिलिकॉन वाले में आप डालोगे, सांचे में डालोगे तब वो गलेगा नहीं, तो आप गरम गरम भी डाल सकते हो। बट मैं थोड़ा ठंडा होने के बाद डाल रही हूँ। इसके बाद क्या करना है, आप चाहो तो बाहर इसे रख सकते हो। बाहर रखोगे तो इसे जमने में दो से तीन घंटे लगेंगे। आप फ्रीज़र में रख दोगे तो आधे घंटे में ही जम जाएंगे। तो दोस्तों चलो मैं इसे फ्रीज़र में इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। दोस्तों हमने फ्रीज़र से निकाले, आप देख सकते हो ये जो सोप है वो जम चुका है। अब मैं क्या करूँगी, एक ब्लेड की मदद से इसे काट देती हूँ, क्योंकि डिस्पोजल कोई काम का नहीं है हमारे आगे, तो इसे काट के मैं निकाल देती हूँ। और देखो कितनी आसानी से निकल आया है। ये हमारा सोप बन के तैयार है, बिल्कुल रेडी है। दोस्तों ये थोड़ा सा चौड़ा बना हुआ है, आप चाहो तो पतले पतले भी बना सकते हो, पर मेरे पास दो ही डिस्पोजल गिलास थे इसलिए मैंने थोड़ा सा चौड़ा बना लिया है। अब मैं इसे एक चक्कू की मदद से कट भी कर दूँगी, तो ये आसानी से, क्योंकि soap base से बना है, बहुत ही आसानी से कटता है। तो दोस्तों हमारा सोप बन के तैयार है और बहुत ही अच्छा झाग भी देगा। प्लस आपने देखा इसमें कोई भी chemical नहीं है, तो chemical फ्री है और जो हमारी स्किन को केवल फ़ायदा ही फ़ायदा देने वाला है। तो चलो मैं इसे अपने फेस पे अप्लाई करती हूँ। तो चलो मैं अपने फेस पे से अप्लाई करके दिखा रही हूँ आपको। तो मैंने अपने फेस पे से लगा लिया, आप देखेंगे बहुत ही अच्छा झाग नज़र आएगा। एंड मैंने इस सोप को लगाने से पहले अपने फेस पे कुछ भी नहीं लगाया था, 10 से 12 घंटे हो गए थे। मेरी स्किन पे काफ़ी ज़्यादा जो चिपचिपाहट सी है मौसम की वो नज़र आ रही है, काफ़ी चेहरा ब्लैक नज़र आ रहा है। एंड मैंने इसको इस्तेमाल किया। अब मैं इसे फेस वॉश कर लेती हूँ। फेस वॉश के बाद आप देख सकते हो मेरे चेहरे पे तुरंत इंस्टेंट ग्लो नज़र आ रहा है, मेरा फेस काफ़ी ज़्यादा क्लीन नज़र आ रहा है। तो दोस्तों आप भी इस सोप बे सोप का इस्तेमाल कर सकते हो। इसे दिन में दो बार इस्तेमाल करना है, सुबह के टाइम इस्तेमाल करिए फेस वॉश के टाइम, एंड रात को सोने से पहले ज़रूर इस साबुन का इस्तेमाल करिए।
दोस्तों कितना आसान है इस सोप को बनाना है एंड इसका इस्तेमाल कैसे करना है। जैसे हम लोग सोप यूज करते हैं, दिन में दो बार आपको इस्तेमाल करना है। सुबह के टाइम फेस वॉश करने के बाद नहाने के टाइम इसको यूज कर सकते हैं एंड रात को जब आप सोने जाए उससे पहले फेस को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इस मानसून के मौसम में जब हमारी स्किन बहुत ज़्यादा चिपचिपाहट भरी होती है तो आप दो से तीन बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड जब इसको यूज करोगे तुरंत जो आपके फेस का जो एक्स्ट्रा ऑयल है ये खींच लेगा एंड आपके फेस पे बहुत ही प्यारा सा ग्लो नज़र आएगा। एलोवेरा के गुण आप सभी जानते हैं कि एलोवेरा हमारे स्किन के लिए कितना ज़्यादा इफेक्टिव है और pure aloevera यानी हमने प्लांट से ही एलोवेरा जेल निकाला उसके बाद इसको बनाया है, तो आप जानते ही हैं कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा ये सोप। दोस्तों इस सोप को आप लंबे टाइम तक रखना चाहते हैं, क्योंकि आ, मैं ये सोप पंद्रह दिन के अंदर ख़त्म कर दूंगी क्योंकि हमने प्लांट का एलोवेरा जेल से बनाया है। अगर लंबे टाइम के लिए आपको सोप बनाना है तो मार्केट का एलोवेरा जेल इस्तेमाल करें, क्योंकि उसमें कुछ chemical होता है जो एलोवेरा जेल जो है वो ख़राब नहीं होता। और आप चाहो तो इसे फ्रिज में रख के भी यूज कर सकते हो, ठंडा ठंडा सोप यूज करोगे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो दोस्तों इस सोप को ज़रूर ट्राई करना। ट्राई करने के बाद अपना अनुभव कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना। और पहली बार चैनल पर आए हो तो आपको क्या करना है, नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसे क्लिक कर दो, बगल में लगी घंटी बजा दो, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन उसे भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। एंड दोस्तों फिलहाल मुझे इस वीडियो में आज्ञा दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, take care.